वियोर्स आज हम बात करेंगे मानसिक स्वास्त के बारे में ये मई का महीना पूरी दुनिया में मानसिक स्वास्त जागरूपता करूप में मनाया जाता है और हर देश में इस महीने में students के थूँ समाज में, media के थूँ कोशिश की जाती है कि जागरुकता को फैलाया जाए जिससे कि लोग अपनी मानसिक समस्यां को खुच समझ सके और सही समय पर उसका उपचार ले सके Because होता यह है कि जहां मानसिक समस्या होती है वहाँ पर सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि एक patient को यह पता ही नहीं होता कि वो मानसिक रोगी भी है और मानसिक रोगी ऐसा नहीं है कि वो ही व्यक्ति होगा जिसके विवार में परिवर्तन होगा जो उल्टी सीदी activity करेगा तो अब तभी हम यह कहेंगे कि वो मानसिक रोगी है नहीं ऐसा नहीं है बलकि normal लोग दिखने वाले जो normal wave करते हैं वो भी मानसिक रोगी होते हैं इसलिए हम hospital में जैसे पूरा time देते हैं उसके बाद हम एक session colleges बगर में भी लेने जाते हैं जिसे कि बच्चों को बताया जा सके कि मानसिक स्वास्त क्या होता सिर्फ मानसिक स्वास्त इस महीने में वैसे तो हर महीने के अलग टॉपिक होते हैं इसके लिए हम खुद colleges वगरा में जाते हैं तो आज हम इस पर बात करेंगे कि मानसिक स्वास्त को हम कैसे पचान सकते हैं और इसका कैसे उपचार हम करेंगे या कहां पर करेंगे और कहां कहां पर इसकी facilities available है जहां पर हम इसके लिए जा सकते हैं और वो facilities क्या free of cost हैं क्या free of cost नहीं है basically देखा यह जाता है कि private sector में अगर आप जाएंगे तो वहां पर तो बहुत महंगा treatment इसका available है और अगर doctor की ही fees देखें तो वो भी बहुत ज़्यादा है एक common विक्ति के लिए एक normal विक्ति के लिए तो वो affordable नहीं है जहां पर हम किशोरों या फिर युवाओं की बात करें तो अगर उनकी job नहीं है पढ़ाई करना है तो उनके लिए बहुत ही मुश्किल है कि छोटी सी समस्या को लेकर वो कैसे वहां पर जाएं mostly हम यह देखते हैं कि जो किशोर हैं किशोरों में या फिर युवाओं में अपने शारिरिक परिवर्तन जो उनके अंदर हो रहे हैं उसी से बहुत सारा stress और तनाव पैदा हो जाता है उससे उनका मानसिक स्वास्त बिगड़ जाता है जिसे कि वो जो काम कर रहे हैं वो study कर रहे हैं जो भी काम कर रहे हैं उसमें उनका 100% achievement नहीं हो पाता तो आज हम इन पर बात करेंगे कि सबसे पहले तो हम इस बारे में आपको बताएंगे कि किशोरों की या फिर युवाओं की जो चिंताएं होती हैं वो किस लेवल तक होती हैं और वो किस-किस तरीके से जुड़े होते हैं चिंताओं से जिसको कि वो यह समझते ही नहीं कि यह उनकी मानसिक समस्याओं है तो मानसिक समस्याओं को समझने के लिए पहले तो आपको यही समझ लेना चाहिए कि कौन-कौन सी वो चिंताओं है वो चीजे हैं जो आपको यह बत किसी दूसरे वीडियो में बात करेंगे इसमें जो सबसे पहला है वो यह है कि शारिरिक और मनोवग्यानिक भावनात्मक परिवर्तन यानि जब आप बड़े हो रहे हैं तो आपके इंदर चेंजे आ हैं emotional changes आ रहे हैं थोड़े चरचड़े हो गए हैं सबके साथ नहीं रहते हैं और फौट ज्यादा भावूब भी हो गए हैं छोटी सी बात पर एकदम रोदेते हैं या फिर टेंशन में आ जाते हैं या फिर बहुत ज्यादा किसी से mentally attach हो जाते हैं यह सबसे बड़ी समस्या है इस उम्र की और युवाओं में अक्सर देखी जाती है हम कॉलेज में जब भी विजिट तो जाते हैं तो इस तरीके कि हमें बहुत सारे cases वहाँ पर मिलते हैं एक और है कि संबंदों तता समाज से जुड़ी हुई बहुत सारी चिंता हैं संबंदों समाज से मतलब यह है कि कहां पर आप adjust कर पा रहे हैं समाज में relationship में प्रेजिंट्स तो जा रहे हैं लेकिन युवा या फिर किशोर वहाँ पर अपने आप पर adjust नहीं कर पा रहे हैं एक और है स्वयम की पहचान संबंदी मुद्थे इस एज में युवाओं में किशोर वस्था में बच्चे जल्दी से चाते हैं कि वह कुछ बने और समाज में उनका नाम हो और एक पहचान मने और उसके लिए बहुत सारे काम करते हैं और कभी-कभी गलत भी हो जाते हैं कभी सही भी होते हैं यह भी बहुत बड़ी tension एक युवा के लिए रहती है जो उनकी बड़ी चिंता है सुतनतता और जिम्वितारी सुतनतता का मतलब है freedom बच्च से कोई पूछे ना और जो जिम्मधारी है उन पर कोई भी न डाली जाए उन्हों बिल्कुल सुतनतता मिले और घर के कोई भी काम वो responsibility के से नहीं करना चाहते है अगला है कि यौन क्रियाओं के विशह में ब्रहम यौन क्रियाओं के विशह में तो ब्रहम इतना है कि मैं तो लोगों में भी है जो BSC कर रहे हैं, beard कर रहे हैं और ऐसे स्टुडेंट्स हमारे counseling sessions में भी आते हैं hospitals में तो हम खुद हैरान होते हैं कि यह beard कर रहे हैं तो यह आगे बच्चों को क्या education देंगे इनको खुदी sexual problems के बारे में नहीं मालूम है और सिर्फ nightfall के अगर हम बात कर यह उनको नहीं मालूम हो तो कह रहा है यह तो गलत है यह तो होना ही नहीं चाहिए यह तो खून की सवबूंदों से बनता है तो अगर यह एक beard करने वाला जो आगे सिक्षक बनेगा अगर वही ऐसा सोचेगा तो फिर आगे हमारे समाज के बच्चों का क्या होगा तो यह त रहती है तो हमें बाहर भी जाना रहता है तो इसलिए बहुत सारे स्टुडेंट से हम लोग कंटेक्ट में रहता है तो कहने का मतलब यह कि यौन क्रियाओं के विशय में बहुत ज़्यादा है और इसको आपको अच्छे से समझना चाहिए अगर आपको भी इस समद्ध में बहुत सारा ब्रहम है तो आप हमारे चैनल के वीडियो सेक्शन में जाकर वहां पर यौन समद्धी समस्या है और उनका समधान करके एक वीडियो है जिसका थमनेल पर यह लिखा है और दूसरे और भी जुड़े हुए वीडियो हैं वह आप देख सकते हैं और उससे बहुत स स्वास्त पर क्या प्रभाव पड़ता हैं तो जो कि यहां पर जो आपकी मानसिक स्वास समस्या है अब हम उनके बारे में बात करेंगे उसमें जो सबसे पहला है वो है तनाव दता चिंता है सबसे पहला स्ट्रेस और आपकी जो चिंता है वो है इस ट्रेस के बहुत सारे कारण होते हैं फैमिली के भी हो सकते हैं फैमिली की त जैसे आपको बहुत सरी tension हो सकती है इसके अलावा जैसे हमने अभी बात की आपसे की physical changes भी एक सबसे बड़ा stress का कारण युवाओं में है इसको समझना सबसे ज़्यादा जरूरी है I think so कि हर बच्चे को जीवन में एक बार ऐसा session जरूर लेना चाहिए जिसमें कि उसको अपनी physical changes के बारे में अच्छे से information हो क्योंकि ये stress का सबसे बड़ा कारण है हमने खुद अपने hospital में ऐसे बहुत सारे student registered किये हैं जो कि student हैं अच्छे घरों से हैं अच्छे student schools के पढ़ने वाले बचे हैं लेकिन उनको अपने physical change के बारे में गलत information गलत feeding बाहर से मिलिए और ये जो समस्या है जो तनाव ज़्यदा चिंता है आपकी ये आपके physical changes की बज़े से भी सबसे ज़्यादा होती हैं तो इसके बारे में हम already video बना चुके हैं आप उसको जरूर देखें तनाव के बारे में अगर हम बात करें जिसे हम tension कहते हैं तो इसके उपर मैं फिर कभी special अ साती साथ इसके लिए संस्थान भी है मैं आगे इसके बारे में अभी आपको बता हुआ अब है अवसाथ अवसाथ का मतलब है कि डिप्रेशन डिप्रेशन का stage जो है वह long term tension रहने की वजह से फिर last में अवसाथ की स्थितिया जाती है यानि कोई भी विप्ति जब लंबे सम तक tension में रहेगा तो फिर वो depression में चला जाएगा लेकिन depression में जाने के पीछे क्या कारण है मतलब यही कि छोटी छोटी समस्या है जो tension की रूप में उसके साथ थी जिनका उसको समधान नहीं मिला जहां पर वो उनको solve नहीं कर पाया और उसी में रहते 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 वो tension में convert ह होई और उसके बाद वो depression में convert हो गई हमारे हाँ यह medical term में कहा जाता है कि long term जो stress होता है तनाव होता है या जहां पर हम किसी चीज़ को काम नहीं कर पाते हैं अक्षम हो जाते हैं वहां पर जब अक्षमता आ जाती है हमारे अंदर तब वो convert हो जाती है tension में यानि जहां हम कि इसी चीज़ को कर नहीं पा रहे हैं और हमें करना भी है तब वो convert हो टेंशन में और जब long term टेंशन रहती है तो वो convert हो जाती है depression में और जब long term depression रहता है तो वो फिर convert होता है गंबीर पढ़ नामों में तो इसलिए ज़रूरी है कि initial stage में जो हमें problem है चाहे हो हमारी physical problem है personal problem studies related problem है तो उसे पहले ही हमें solve करना है और उसके लिए आपके पास expert है लेकिन बात यह है कि आपको पता ही नहीं है कि वो expert है कहां पर तो इसलिए उसके बारे में भी हम आभी आपसे बात करेंगे दूसरा है कि यहां पर यह कि आहार संबंदी विकार यह तो सबसे बड़ी समस से है जिस पर हम अलड़ी इस वीडियो से पहले भी discuss कर चुके है कि आहार संबंदी तो एक ऐसा समस्या बन गई है कि दो बार तो खाना है आप लोग टीम बार तो क्या चार बार तो कोई मतलबी नहीं बनता आप नहीं खाते आप दो बार खाना खाते हैं जितने भी students है जो दो बार रहे रहे है जो घर पर रहे रहे हनकीभी यही我在 10 बजे और शाम को पाकी खांट गरता है ञें लेकिन इस पर धिया तो नहीं, nutrient diet तो ले ही नहीं रहे, इस पर ध्यान नहीं है, इसको तो हम कभी दोशार ओपर देंगे ही नहीं, दोशार ओपर तो सीधा हम physical activity या फिर sexual activity को देंगे, ये है समझधारी यूवाओं की, लेकिन इससे बाहर आईए, बहुत कुछ अलग है इससे, ये ऐसा नहीं है, यहाँ पर जो आपका आहार समझधी विकार है, ये तो आपकी sexual problems जो आपके साथ है, उसके लिए भी सबसे ज़्यादा responsible है, क्योंकि आप nutrient diet ले नहीं रहे हैं, और problems को दोशारो पर उसको दे रहे हैं, और कह रहा है, इसकी वज़े से मुझे ये problem हो गई है, बहुत सारे लो अलड़ी वीडियो बना चुकी है, अगर आप फिर कहेंगे तो मैं फिर भी इस पर आगे next वीडियो लेकर आँगो, फिर है मादक पदार तता सेवर, मादक पदार्थों का भी शुरुआत हमारे peers से होता है, यानि हमारे दोस्तों से होता है, जब हम बाहर निकलते हैं, दोस अपनी study में hospital में, जो अपने ही clients के साथ में, तो पाया ये है कि birthdays में बहुत सारी चीज़ों का initiative होता है, mostly you are बहुत से नए कामों का initiative birthday में लेते हैं, तो मेरी आपसे request ये है कि birthday आपका वो दिन है, जिस दिन आपको enjoy करना चाहिए, मनरंजन करना चाहिए, लेकिन ऐसा कोई का अपन को खराब करें, या फिर जो आपके लिए बहुत ज्यादा आगे कठनाईयां पैदा कर दें, क्योंकि birthday में लोग इतने ज्यादा emotional और खुश हो जाते हैं, और भावुक रहते हैं, कि वो ये सोचते हैं कि मुझे आज हर काम करके देखना चाहिए, हर चीज़ को try करके देखना चाहिए, because today is my birthday, तो आज मैं हर काम कर सकता हूँ, I have a freedom, घर से भी मैं निकल चुका हूँ, मुझे आजादी है, तो लेकिन उस समय का और उस अजादी का, आप अगर कैसा भी किसी भी तरीके से, normal way में अगर उपयोग नहीं करेंगे, तो आगे तो गंभीर पढ़ना तो देखा ये गया है, हमारे जितने भी clients आये हैं, उनमें भी, कि मादक परदार्थों का जो सेवन है, वो ऐसे occasions पे जादा होता है, जहां पर वो बहुत जादा खुश होते हैं, या फिर कुछ celebrations करते हैं, वैसे तो आम दिनों में होता ही होता है, तो कोशिश ये करिए, कि इन चीजों से बचिए, और किसी भी तरीके की कोई भी substance मत यूज करिए, और अगर आप यूज करते हैं, तो भी उसको छोड़ने के तरीके हैं, और उसके लिए centers हैं, उनके लिए दवाएं हैं, counseling sessions हैं, जिनसे आप इसे आसानी से छोड़ सकते हैं, उस कहा कराना है, वो मैं मैं अभी आपको बता हुआ, फिर है last में, जब इतनी सारी चीज़े किसी व्यक्ति के साथ में हो, जहां पर तनाव भी हो, यानि tension भी हो, depression भी हो, खाना पीने से संबंदित भी उसको problem है, वो वजन बढ़ नहीं रहा है, वजन घरता चला जा रहा है, sexual problem को हम दोशी दे रहा है, nightfall भी हो रहा है, motivation भी हो रहा है, साथ में हम को addiction भी कर रहे हैं, तो ultimately आप एक व्यक्ति की सिती का अंदाजा लगाए कि वो इन सारी समस्याओं के साथ कैसा feel करेगा, और अगर वो उन चीजों से cope-up नहीं कर पाया, उसके अंदर इतनी ability नहीं है, तो क्या होगा, वो कोई भी एक commit decision, एक बड़ा decision अपनी life के लिए भी ले सकता है, कुछ भी गलग decision लाइफ के लिए ले सकता है, तो इसलिए ऐसी चीजों से हमें बचना है और कोशिश करना है कि एक normal life जीए हम, और उसके लिए हमें उन centers पे contact करना है, जहां से हमें immediate मदद मिल सकती है, हमने पहले भ पर बच्चों के लिए pediatricians होते हैं, बच्चों के è doctors होते हैं, बड़ों के लिए physicians होते हैं, surgery करानिय सरजन हैं, लेकिन अगर कोई किशोर और किशोरी है, या फिर कोई युवा है अगर वो अपनी समस्याओं को किसी को बताना चाहता है वो किसी को दिखाना चाहता है अपनी feelings को बताना चाहता है उसमें एक better decision चाहता है तो वो कहां जाए उसको ये साहता कहां से मिलेगी क्योंकि इस तरीकी के तो private sector में इसे कुई centers होते ही नहीं जहां पर आप जाएं और डोक्टर को डोक्टर से मिले और फिर किसी एक्सपर्ट से मिले और वो आपको ये बताए कि स्क्शुल असॉल्ट हुआ है तो आपको क्या करना है अगर आपको physical, mental, emotional feeling है तो आपको क्या करना है आपको sexual feeling अगर आ रही है या फिर sexual problem से तो आपको क्या करना है तो इस तरीके के centers private sector में नहीं है लेकिन government sector में ऐसे centers है जो बहुत अच्छे से काम कर रहे हैं और उनमें आप जाकर संपर्ग कर सकते हैं वहाँ पर आपको दो center मिलेंगे जहाँ पर एक center है जो की मानसिक स्वास्तिकाई है जहाँ पर आपको best psychologist भी मिलेंगे, psychiatrist भी मिलेंगे और doctors भी मिलेंगे जहाँ पर आप अपनी जाकर ये समस्या बता सकते हैं अगर doctor को ये लगता है कि आपको medicine की जरूवत है तो वो medicine देगा साथी-साथ counseling sessions तो वो आपके कराएगा ही कराएगा और जितने भी बार वो आपको बलाते हैं उतने बार आपको आना है वहाँ पर अगर वो medicine चलाते हैं तो आपको medicine जरूर लेनी है क्योंकि वो medicine कहने में तो medicine है लेकिन वो आपके behavior को आपके body को एक normal smoothness लाने में या फिर behavior में लाने के लिए बहुत important है तो आपको simply जिला स्पताल में अपने नजदीक के जाना है जिस भी जिले में आप रहते हैं आप भारत में कहीं भी रहते हूं आपको अपने नजदीक के district hospital में जाना है और मैं यहाँ पर एक चीज़ अडिशनल यह भी कहना चांगो है मैं असमस्ता हूं कि जो और देश हैं यह facility सबी देशों में है वहाँ पर आप किसी भी जगह रहे हैं अपने नजदीक की जिला श्पताल में डिस्टिक हॉस्पिटल में जो जाकर इस भारे में पता करें तो फिलाल अगर आप इंडिया की हम बात करें तो इंडिया में अगर आप कहीं पर भी हैं तो आप अपने नजदीक के जिला स्पताल में जाएए वहाँ पर मांसी किकाई बनी हुई है और वहाँ पर परचाब बनवाके सीधा आप मांसी किकाई में जाएए वहाँ पर उन्हो प्रोब्लम है क्या तो जब आप कांसलिंग स्षिंवें जाएंगे तो आदी प्रोब्लम तो आपके वहीं दूरॉ 일반 क्योंकि आपको जो भी प्रोब्लम है वहाँ से शौटा फरेनी मुझा उसका पता चल जाने और स्लीशन आपको वहां से पता चल जाएगा तो यह एक स्थान की स्पेशिलिटी थोड़ी सी यह है कि यहां पर किसी भी एज गुरूप का बंदा जा सकता है। प्रस अटेच्चमेंट महसूस हो और आप आराम से वहां पर जाए तो वहां पर भी आपको यह करना है कि एक परचा वनवन है जिला अस्पताल में जाकर सरकारी अस्पताल में और सीधा संपर्ग करना है वहां के साथिया जा सकते हैं जिला अस्पताल में अगर आप जा रहे हैं तो अगर आप लड़का हैं तो आपको जो कॉमन होस्पिटल होता है जना जर्नल होस्पिटल होता है वहां संपर्ग करना है और अगर आप लड़की हैं तो आपको महिला अस्पताल में कॉंटेक्ट करना है जो कि जिला को समझेगी और आपको बताएगी और अगर आपको एक युवा हैं आपकी शोर हैं आप लड़का है तो आपको जनल हॉस्पिटल में जाना है और वहां पर पर दिखाना है तो बेस्ट ऑप्शन आपके लिए दोनों जगह अविलिबल है और जो मांसे के काई है जो मैं अभी है वो सिर्फ जनल हॉस्पिटल में है वो किसी भी एज ग्रूप के लिए आप वहां पर कोई भी व्यक्ति जा सकता है और वहां पर डॉक्टर को दिखा सकता है तो इन दोनों जगह जाकर आप ज़रूर अपनी समस्याओं को बताएं वहां पर जो सेवाई दी जारी है उनका लाब उठाएं इसका कोई चार्ज नहीं है सिर्फ इतनी सी बात करने के लिए छोटी सी समस्या को बतानी के लिए अगर आप किसी प्राइविट हॉस्पिटल में जाएंगे किसी साइकर से मिलेंगे तो अच्छे खासे आपके पैसे खर्च हो जाएंगे वहां पर अगर आपको फिर भी प्रॉब्लम है कि शोर अवस्थाय से जुड़ी हुई तो आप अपने नजदी के ब्लॉक इस्तर के अस्पताल में भी जा सकते हैं वहां पर भी यह फेसिलिटी उपलग्द है और वहां से इन समस्याओं को का समाधान ले सकते हैं लेकिन वहां पर सिर्फ 10- से 19 साल तक के लोग ही दिखा सकते हैं अगर इस एज गुरुप से ज़्यादा के लोग हैं तो वह वहां नहीं दिखा सकते हैं उनको जिला स्पताल जाना पड़ेगा तो अगर आप किशोर हैं तो आप ब्लॉकस्तर पर भी दिखा सकते हैं जिनकी उमर 10-19 साल है और आप जि लीजर दिखाना है तो आपके लिए बहाँ पर मानसिक गेंदर भी है और आप दिखा सकते हैं represent या फिर मानसिक काईं कई में जाने के लिए बर मैं आपको बठारा हूं यह कभी मैं सोचेगा कि आपको कोई मांसिक रोग नहीं है मैं तो मांसिक रोगी नहीं हुँ मुझे तो कोई problem नहीं है मैं क्यों जाओं वहाँ पर लेकिन एक बार जरूर जाइए वहाँ पर क्यूंकि वहाँ पर आपको जो counseling session मिलेगा वो बहुत ज़्यादा important होगा आपके लिए और उससे आपको बहुत ज़्यादा lab मिलेगा अगर आप एक बार किसी भी counselor से counseling कराते हैं तो जितनी भी tension होती है जिससे हम गुजर रहते वो काफी हद तक कम हो जाती है फिर भी अगर आप वहाँ नहीं जा पाते हैं तो at least आपके लिए यह एक platform तो ऐसा है जहां पर आप मुझसे बात कर सकते हैं जहां पर आप sessions ले सकते हैं यह भी counseling session है जो आप मुझे देख रहे हैं मेरी बास सुन रहे हैं तो आप इस माध्यम से भी अपनी problems को यहां पर shout out कर सकते हैं लेकिन यहां पर हम एक session में एक ही topic को लेंगे एक session में एक topic को complete कर पाएंगे तो इसलिए हम आगे आने वाली series में इन सारी problems को आपके शामिल करेंगे हमने पिछली वीडियो में भी बताया था अब भी आपको बता हैं कि आने वाले समय में हम आपकी जितनी भी personal problems हैं उनकी एक series बनाएंगे one by one number से बनाएंगे और उसमें आप हर एक problem का solution वहां पर देख सकते हैं वहां पर समझ सकते हैं अगर आप hospital कभी नहीं गए हैं government hospital तो आप यहीं अपने घर पर बैठकर उन सारे sessions को सुनिए आपकी जितनी भी problems हैं वह सारी solve हो जाएंगी और मैं समझता हूं कि इन सारे जो series आएगी आने वाली उसको देखने के बाद आपको जो mentor relax मिलेगा आपको जितना अच्छा मैसूस होगा और आगे की जो planning है आपकी जितनी अच्छे से आप कर पाएंगे वह बिना session के आप करने में थोड़ी सी कटनाई होती है आपको मैं समस्ता हूं कि जो sessions आगे आएंगे वह आपके लिए बहुत important रहेंगे और आपको वह जरूर देखने चाहें अच्छे साँ मैं तक है आपको जो धिए कन आपको सुए एंच्छे उस्माइंट वी ट्स्माइब वीक्विड्यस